Welcome to mastermind of GK. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। आप लोग की डिमांड पे करंट अफेयर्स का प्रैक्टिस सेट लेकर के आया हूं फ्रेंड्स। जैसा कि पता है constable driver का जो तीन जनवरी का एग्जाम होने वाला है उसमें आपको करंट अफेयर्स सिलेबस में दिया हुआ है, GK/GS के साथ साथ करंट अफेयर्स से प्रश्न आपको पूछा जाएगा, ठीक है। तो देखिए बिहार से बिहार करंट अफेयर्स आपको पढ़ के जाना बहुत जरूरी है, इसलिए बिहार करंट अफेयर्स से टोटल मैं एक सौ पच्चीस प्रश्न करा देता हूँ, ठीक है। और फ्रेंड्स एक मेरा जो और नया चैनल है करंट अफेयर्स का, जिसपे सुबोध सर बता रहे हैं फ्रेंड्स, तो उसका लिंक भी इस वीडियो के नीचे दिया हुआ है। उसमें इस मिक्स अभी जीके जी, करंट अफेयर्स का चल रहा है फ्रेंड्स, तो उसको भी आप प्रत्येक दिन जरूर देखिए। वो शाम के शाम प्रत्येक दिन बीस जो important top most current affairs होता है उसको प्रोवाइड करा रहा है, तो चैनल पे को भी आप सब्सक्राइब कर लें, वहाँ पर जा करके देखें। तो इस चैनल पे फ्रेंड्स आपको अभी बिहार स्पेशल करंट अफेयर्स आपको एक सौ पच्चीस प्रश्न मैं करा देता हूँ फ्रेंड्स। तो ये देखिए एक सौ पच्चीस प्रश्न का ये पार्ट वन है, ठीक है फ्रेंड्स। इसी तरह से पार्ट टू पार्ट थ्री आपको जल्द ही मिलेगा फ्रेंड्स। तो पार्ट वन में आप, आज हम लोग टोटल फोर्टी टू क्वेश्चंस को देखेंगे और सभी है जो बिहार करंट अफेयर्स है। तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर दबाइएगा, तभी महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए देखते हैं फ्रेंड्स आज का पहला सवाल, ध्यान से सुनते चलिएगा। एक वीडियो में सारा क्वेश्चन नहीं कवर कर सकते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। चलिए तो आज का पहला सवाल देखिए क्या है कि medical journal health Lancet global health में प्रकाशित सर्वेक्षण के अनुसार कोरोना संक्रमण फैलाने के मामले में देश में सबसे अधिक खतरा वाला जिला कौन है? कोरोना संक्रमण फैलाने के मामले में देश में सबसे अधिक खतरा वाला जिला कौन सा है? सवाल नंबर एक का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बिहार के दरभंगा जिला। ध्यान से देखते चलेगा, सभी है जो आपको करंट अफेयर्स बिहार से है। सत्रह सौ पचास करोड़ की लागत से दो हज़ार बाईस तक बिहार के किस जिले के कालू घाट में एक आधुनिक बंदरगाह का निर्माण किया जाएगा? सवाल नंबर दो का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सारण में कराया जाएगा। इसका PDF भी मैं आपको लास्ट में प्रोवाइड कराऊंगा फ्रेंड्स, तो PDF टोटल एक ही में बना दूंगा जिसमें टोटल एक सौ पच्चीस प्रश्न होगा और इसका आंसर की भी दे दूंगा ताकि आप फटाफट उसका बाद में रिवीजन कर ले। लेकिन तीन वीडियो प्रोवाइड कर यूट्यूब पर डालने के बाद में मैं इसका PDF भी आप लोग को एक ही में कर करके प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स कि आधुनिक बंदरगाह का निर्माण किया जाएगा कालूघाट में, कितना पैसा लगा करके, तो सत्रह सौ पचास करोड़ की लागत से। कब? तो दो हज़ार बाईस तक कराया जाएगा। तो कहाँ? सारण, आज याद रखिएगा सारण में। सवाल नंबर तीन आपका है कि बिहार में कुल वन आच्छादन का प्रतिशत कितना है? बहुत अच्छा सवाल है आपका, ये बीपीएससी में सवाल पूछा गया था, ठीक है। तो आपका जो सवाल नंबर तीन का राइट आंसर है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, कितना? सेवन पॉइंट सेवन सिक्स प्रतिशत है। बिहार में जो टोटल वनाच्छादन है वो कितना है? सेवन पॉइंट सेवन सिक्स प्रतिशत है। चलिए सवाल नंबर चार को देखें। कोविड नाइन्टीन से संबंधित सभी जानकारी प्रदान करने के लिए संजीवनी नामक मोबाइल ऐप, याद रखिएगा संजीवनी नामक मोबाइल ऐप किस राज्य में लॉन्च किया गया?
सवाल नंबर चार का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बिहार में लॉन्च किया गया। सवाल नंबर पाँच को देखें। सवाल नंबर पाँच है, बिहार को किन दो फसलों के सर्वश्रेष्ठ उत्पादन के लिए कृषि कर्मण पुरस्कार से सम्मानित किया गया? ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको जरूर याद रखिएगा। ये सभी प्रकार के आपका R B N T P C में भी काम देगा। बिहार को किन दो फसलों के सर्वश्रेष्ठ उत्पादन के लिए कृषि कर्मण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? सवाल नंबर पाँच का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गेहूं और मक्का उत्पादन के लिए। क्या? गेहूं और मक्का। सवाल नंबर छह को देखें, गांधी कैक्टस को फूल, गांधी कैक्टस के फूल पुस्तक के लेखक कौन है? नया पुस्तक है ये, किसने लिखा है? गांधी कैक्टस के फूल। सवाल नंबर छह का right answer option number C हुआ, आनंद मोहन ने लिखा है। किसने लिखा है? आनंद मोहन ने लिखा है गांधी कैक्टस के फूल। सवाल अगर धुंधला दिख रहा है फ्रेंड्स तो गौर से सुनते चलेगा, मेरे ख्याल से तो आपको पता चल रहा होगा। बिहार से जुड़े निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को मरणोपरांत पद्मश्री से सम्मानित किया गया है? सवाल नंबर सात का राइट आंसर हो जाएगा तो ऑप्शन ए में देख लेते हैं क्या है, सैयद मुअज्जम अली, बी में है जॉर्ज फर्नांडिस। सवाल एक बार फिर से सुन लें, बिहार से जुड़े निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को मरणोपरांत पद्मश्री से सम्मानित किया गया? तो दो हो गया फ्रेंड्स, इसका right answer option number D होगा। और सी में क्या है आपका अब्दुल जब्बार, और डी में है वशिष्ठ नारायण सिंह। तो मरणोपरांत आपको वशिष्ठ नारायण सिंह को पद्मश्री का देने का सब घोषणा किया गया है, ठीक है, याद रखिएगा वशिष्ठ नारायण सिंह। अगला सवाल आपका है कि बिहार का कौन सा वैज्ञानिक फोर्ब्स पत्रिका के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई में विशेषज्ञों के वैश्विक पैनल में सबसे ऊपर रहा था? ठीक है, वो बिहार के थे, तो कौन थे वो? आठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, Sumant Parimal. कौन? सुमंत परिमल। बिहार का कौन सा वैज्ञानिक फोर्ब्स पत्रिका के, ठीक है, कौन सा पत्रिका? तो फोर्ब्स पत्रिका के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस विशेषज्ञों के वैश्विक पैनल में सबसे ऊपर रहा था, तो सुमंत परिमल। आज अगला सवाल को देखें, कोविड नाइन्टीन के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए बिहार के किस जिले में हेलो सखी चैन, आज देखिएगा हेलो सखी चैन अभियान ग्रामीण महिलाओं द्वारा शुरू किया गया? सवाल नंबर नौ का right answer option number D हो जाएगा, मुजफ्फरपुर में किया गया था। याद रखिएगा हेलो सखी चेन आपका मुजफ्फरपुर। सवाल नंबर दस को देखें, बिहार के मधेपुरा जिला में स्थित इलेक्ट्रॉल इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव फैक्ट्री में निर्मित बारह हजार एचपी के इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव का क्या नाम है? दस का जो राइट आंसर है option number B, W A G dash two B, याद रखिएगा वैग ट्वेल्व बी।
चलिए सवाल नंबर ग्यारह को देखें कि बिहार में कृषि कार्य के लिए प्रति यूनिट बिजली की दर क्या है? बहुत अच्छा सवाल है ये। ग्यारह का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पैंसठ पैसे। ठीक है, बिहार में कृषि कार्य के लिए प्रति यूनिट बिजली की दर क्या है? तो पैंसठ पैसे। सवाल नंबर बारह देखिए, करंट अफेयर्स का प्रश्न है फ्रेंड्स, थोड़ा सा आराम से इसको पढ़ें क्योंकि सभी के लिए नया होता है। जीके जीएस का तो पुराना होता है फ्रेंड्स, उसे किसी तरह से भी पढ़ करके निकल जाते हैं, लेकिन इसको थोड़ा आराम से पढ़िए, समझ करके चलिए। सवाल नंबर बारह है कि 2018-19 में बिहार की अर्थव्यवस्था में प्राथमिक क्षेत्र का कितना योगदान था? बहुत अच्छा सवाल है। 2018-19 में बिहार की अर्थव्यवस्था में प्राथमिक क्षेत्र का कितना योगदान है? तो 12 का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस पॉइंट सेवन प्रतिशत योगदान है। देखिए इसमें जो सवाल है फ्रेंड्स आपका 2018, 19, 20 से है, लेकिन ज़्यादा प्रश्न आपका 2019 से होगा और 20 से भी है फ्रेंड्स। ठीक है, तो इससे जरूर पूछा जाएगा बिहार पुलिस में कांस्टेबल ड्राइवर में अगर जो करंट अफेयर से प्रश्न आता है तो। ये सवाल तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। बारह नंबर देख लिए फ्रेंड्स, फिर से एक बार देख ले, बहुत अच्छा है कि 2018-19 में बिहार की अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र में कितना योगदान था, तो उन्नीस पॉइंट सेवन प्रतिशत था। अगला सवाल आपका है कि वर्ष 2018-19 में बिहार की शुद्ध प्रति व्यक्ति आय क्या थी? 2018-19 का आकलन के हिसाब से पूछा जा रहा है, बिहार की शुद्ध प्रति व्यक्ति आय क्या थी? तेरह का right answer option number A हो जाएगा। कितना? तो प्रति व्यक्ति आय थी आपका तीस हजार छः सौ सत्रह रुपया। कितना? तीस हजार छः सौ सत्रह रुपया। सवाल नंबर चौदह को देखें। सवाल नंबर चौदह है कि बिहार में 2018-19 में बिजली की प्रति व्यक्ति खपत कितनी थी? यहाँ पर क्या था सवाल? यहाँ पर था बिहार में कृषि कार्य के लिए प्रति व्यक्ति यूनिट बिजली की दर क्या थी फ्रेंड्स? तो पैंसठ पैसे देखे थे। अभी सवाल पूछा जा रहा है आपको कि बिहार में 2018-19 में बिजली की, बिजली की प्रति व्यक्ति खपत कितनी थी? प्रति व्यक्ति खपत पूछा जा रहा है। तो सवाल नंबर जो चौदह है इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, चौदह का सी, यानी कितना? तीन सौ ग्यारह किलोवाट प्रति घंटा प्रति व्यक्ति बिजली खपत कितना? तीन सौ ग्यारह किलोवाट प्रति घंटा। अगला सवाल को लेते हैं, पंद्रह नंबर सवाल है कि किस जिले में स्वदेशी गोजातीय पशुओं के संरक्षण के लिए एक प्रजनन केंद्र की स्थापना की जाएगी? अच्छा सवाल है, किस जिले में स्वदेशी गोजातीय पशुओं को संरक्षण के लिए एक प्रजनन केंद्र की स्थापना की जाएगी? पंद्रह का right answer option number B हो जाएगा, बक्सर जिला में की जाएगी। अगला सवाल है आपका, अगला सवाल है कि स्थिर कीमतों पर 2018-19 में बिहार की अर्थव्यवस्था की विकास दर क्या थी?
स्थिर कीमतों पर 2018-19 में बिहार की अर्थव्यवस्था की विकास दर क्या थी? सोलह नंबर सवाल का right answer option number C हो जाएगा। कितना? तो टेन पॉइंट फाइव थ्री प्रतिशत। ठीक है, कितना? टेन पॉइंट फाइव थ्री प्रतिशत। सवाल नंबर सत्रह को देखें, देश में जनसंख्या की दृष्टि से सड़कों के घनत्व के मामले में बिहार का स्थान क्या है? देश में जनसंख्या की दृष्टि से सड़कों के घनत्व के मामले में बिहार का स्थान कौन सा है? तो ये चौथा स्थान पे आता है, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। सवाल नंबर अठारह को देखिए, सवाल नंबर अठारह, बिहार के राजस्व का सबसे बड़ा स्रोत निम्नलिखित में से कौन सा है? तो क्या है? अठारह का बहुत अच्छा सवाल है, बी हो जाएगा, केंद्रीय करों में राज्य की हिस्सेदारी। याद रखिएगा top most VVI current affairs का है। बिहार के राजस्व का सबसे बड़ा स्रोत निम्नलिखित में से कौन सा है? तो केंद्रीय करों में आपका राजस्व, केंद्रीय करों में राज्य की हिस्सेदारी। अगला सवाल उन्नीस नंबर सवाल को देखें। उन्नीस नंबर सवाल है कि बिहार में प्रत्येक नागरिक पर कितने रुपये का कर्ज, आर्थिक रिपोर्ट 2019-20 के अनुसार टॉप मोस्ट को वीवीआई है फ्रेंड्स, कह रहा है बिहार में प्रत्येक नागरिक पर कितने रुपये कर्ज अनुमानित है, आर्थिक रिपोर्ट कब, उन्नीस और बीस के हिसाब से। तो उन्नीस का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, बारह रुपया, बारह रुपया कितना हो गया फ्रेंड्स, तिरानवे पैसा करीब। ठीक है फ्रेंड्स, यानी आप चौरानवे पैसा कह सकते हैं, एंड ट्वेल्व रुपीज़ और फिर पॉइंट में है नाइन थ्री वन, इसको नाइन फोर कर सकते हैं। तो इतना आपका कर्ज है प्रति व्यक्ति अनुमानित। तो याद रखिएगा बिहार में बिहार में प्रत्येक नागरिक पर कितने रुपये का कर्ज है अनुमानित में, तो बारह रुपया तिरानवे पैसा रखें। चलिए सवाल नंबर बीस को देखें। सवाल नंबर बीस आपका है कि Vashishtha Narayan research centre for mathe mathematical science Bihar के किस कॉलेज में स्थापित किया जाएगा? Good question. Vashishtha Narayan research centre for mathematical science Bihar के किस कॉलेज में स्थापित किया जाएगा? बीस का राइट आंसर हो जाएगा option number D, Patna science college में आपका स्थाप स्थापित किया जाएगा। कहाँ, किसमें? तो पटना साइंस कॉलेज में आपको स्थापित किया जाएगा। बीस क्वेश्चंस को देख लिए फ्रेंड्स। चलिए इक्कीस नंबर सवाल को देखते हैं। टोटल बिहार से फ्रेंड्स मैं आपको 125 प्रश्न करा दूंगा, ठीक है। ये पार्ट वन है, पार्ट टू और पार्ट थ्री इसका जल्द मैं आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगा। और बाकी फ्रेंड्स मैं बताया कि उस चैनल पे भी जाके करंट अफेयर्स जरूर देखिए, उसमें बहुत अच्छा अच्छा करंट अफेयर्स का क्वेश्चन डाल रहे हैं सुबह सर। इक्कीस नंबर देखें, बिहार की किस महिला वैज्ञानिक ने गेहूं अनुसंधान में उत्कृष्ट कार्य के लिए एक अमेरिकी एनजीओ से अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त किया है? तो कौन थी वो, बिहार की कौन सी महिला?
कौन सी महिला थी फ्रेंड्स? सवाल नंबर 21 का जो राइट आंसर हो जाएगा option number B, doctor Bharti Pandey. सवाल फिर से सुने कि बिहार के किस महिला वैज्ञानिक ने गेहूं अनुसंधान में उत्कृष्ट कार्य के लिए एक अमेरिकी एनजीओ से अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त किया? डॉक्टर भारती पांडे। सवाल नंबर 22 को देखिए। सवाल नंबर 22 है कि बिहार के वित्त वर्ष 2020-21 का कुल बजट व्यय कितना अनुमानित है? 2020-21 का जो नया बजट हुआ है तो कुल कितना अनुमानित है? तो 22 का correct answer option number C हो जाएगा। ठीक है, कितना? इकाई दहाई सैकड़ा हजार, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, यानी दो लाख ग्यारह हजार सात सौ इकसठ करोड़ है जो अनुमानित है। अगला सवाल आपका है कि बिहार के किस जिले में स्थित पचना पहाड़ी पर खुदाई के दौरान बुद्ध देवी तारा की एक मूर्ति मिली है? तेईस का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ये नालंदा डिस्ट्रिक्ट में। ठीक है, बिहार के किस जिले में स्थित पचना पहाड़ी पर खुदाई के दौरान बौद्ध देवी तारा की एक मूर्ति मिली है? तो नालंदा डिस्ट्रिक्ट में। अगला सवाल आपका है कि सरकार द्वारा विकसित ऑनलाइन पोर्टल परिमार्जन बिहार किस विभाग से संबंधित है? कह रहा है सरकार द्वारा विकसित ऑनलाइन पोर्टल परिमार्जन बिहार के किस विभाग से संबंधित है? तो चौबीस का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर राजस्व और भूमि सुधार विभाग से। याद रखेगा ऑनलाइन पोर्टल परिमार्जन कौन? परिमार्जन किससे है? तो राजस्व और भूमि सुधार से है। सवाल नंबर पच्चीस को देखें। सवाल नंबर पच्चीस आपका है कि राजनीतिक पुस्तक दस्तक देते रहेंगे। ठीक है, क्या है? राजनीतिक पुस्तक दस्तक देते रहेंगे किस राजनेता के भाषणों का संकलन है? बहुत अच्छा सवाल है फ्रेंड्स। तो ये आपका डॉक्टर जगन्नाथ मिश्र का भाषणों को भाषणों का संग्रह है। याद रखिएगा दस्तक देते रहेंगे, दस्तक देते रहेंगे किस राजनेता के भाषणों का संकलन है? तो डॉक्टर जगन्नाथ जगन्नाथ मिश्र का है। सवाल नंबर छब्बीस को देखें। सवाल नंबर छब्बीस है कि वित्तीय वर्ष 2019-20 में खनन राजस्व संग्रह में कौन सा जिला टॉप पर रहा है? वित्तीय वर्ष 2019 में खनन राजस्व में कौन सा जिला टॉप पे रहा है? 26 का right answer option number C हो जाएगा, जमुई रहा है। कौन सा? जमुई। अगला सवाल है आपका कि किस नदी पर प्रस्तावित पांडुका श्रीनगर ब्रिज, ठीक है, पांडुका श्रीनगर ब्रिज का निर्माण आपका इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस तैतीस हजार तीन सौ इकतालीस करोड़ रुपए की लागत से किया जाएगा। पांडुका श्रीनगर ब्रिज, पुल का नाम क्या है? पांडुका श्रीनगर ब्रिज। सत्ताईस का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन में सोन नदी पे होगा। किस पे? सोन नदी पे पांडुका श्रीनगर ब्रिज। अगला सवाल को देखते हैं अट्ठाईस नंबर सवाल को, खादी ग्रामोद्योग आयोग के वी आई सी ने बिहार के किस जिले में टेराकोटा मिट्टी के कुकर तैयार करने की योजना बनाई है? बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। टेराकोटा मिट्टी के कुकर, टेराकोटा यानी मिट्टी के कुकर तैयार करने की योजना बनाई है तो बिहार के किस जिले में? तो सवाल नंबर 28 को देख लेते हैं ऑप्शन।
अट्ठाईस का हो जाएगा आपका राइट आंसर डी हो जाएगा, रोहतास जिला में। याद रखिएगा फ्रेंड्स, मिट्टी के कुकर रोहतास जिला। अगला सवाल उनतीस नंबर सवाल को देखें कि बिहार खादी का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? अच्छा सवाल है। उनतीस का राइट आंसर होगा पंकज त्रिपाठी को नियुक्त किया गया है। किसके? पंकज त्रिपाठी को। सवाल नंबर तीस को देखें, किस जानवरों की गिनती में पटना चिड़ियाघर दुनिया का नंबर वन चिड़ियाघर बन गया है? कौन सा जानवरों की गिनती में? तीस का राइट आंसर ऑप्शन नंबर वन गैंडा की गिनती में दुनिया का नंबर वन बन गया है। कौन सा जानवर? तो गैंडा की गिनती में। अगला सवाल है इकतीस नंबर आपका, बिहार के किस चिकित्सा को Dexter S Levy MD residence award 2020 से सम्मानित किया गया है? ये अवार्ड का नाम है friends Dexter S Levy MD resident award 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? इकतीस का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, डॉक्टर निखिल अग्रवाल को। देखिए बिहार स्पेशल है फ्रेंड्स, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरा जरूर देख लीजिएगा। 125 प्रश्न इससे करा देता हूँ फ्रेंड्स, बाकी लास्ट में मैं एक मास्टर वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा करंट अफेयर्स का भी, जिसमें आपको टोटल कम से कम तो डेढ़ से दो सौ प्रश्न रहेगा फ्रेंड्स। सभी में जो पॉपुलर पॉपुलर है सबका मैं करवा दूंगा। अभी तीन वीडियो में मैं आपको ये part one part two three में कर देंगे फ्रेंड्स। 125 प्रश्न है जो बिहार से संबंधित, ठीक है। और इसके बाद में प्रैक्टिस सेट भी आपका जीके जीएस का चलता रहेगा। बत्तीस नंबर देखें, बिहार सरकार ने किस दिवंग दिवंगत राजनेता की जयंती प्रत्येक वर्ष तीन जून को राज्य समारोह के रूप में मनाने का निर्णय लिया है? तो कौन थे बिहार सर बिहार सरकार ने किस दिवंगत राजनेता क्या? तो बत्तीस का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स आपका option number C George Fernandes. किसके? तो जॉर्ज फर्नांडिस। अगला है आपका कि बिहार सरकार ने किस अभियान को लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड द्वारा विश्व रिकॉर्ड का दर्जा दिया गया है? कौन सा अभियान को दिया गया है? बहुत अच्छा सवाल है। तैतीस का इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी चंपारण सप, शताब्दी समारोह। बिहार सरकार के किस अभियान को लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड द्वारा विश्व रिकॉर्ड का दर्जा मिला है? किस अभियान को? तो चंपारण शताब्दी समारोह अभियान को। ऑप्शन नंबर तैतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सवाल नंबर चौंतीस को देखिए फ्रेंड्स, सवाल नंबर चौंतीस है, पचास हजार करोड़ रुपए की इकाई दहाई सैकड़ा हजार पचास हजार करोड़ रुपए की लागत से बिहार के कितने जिलों में गरीब कल्याण रोजगार योजना लागू की जाएगी? गरीब कल्याण यो, रोजगार योजना कितने जिलों में लागू की जाएगी? तो चौंतीस का right answer option number D होगा, बत्तीस जिलों में लागू की जाएगी। अगला सवाल को देखिए कि शिक्षा विश्व भारत रैंकिंग में बिहार की रैंकिंग सूची में किस विश्वविद्यालय को पहला स्थान मिला है? बिहार का कौन सा जो विश्वविद्यालय है जो शिक्षा विश्व भारत रैंकिंग में बिहार उसको पहला स्थान मिला है? पैंतीस का right answer option number D हो जाएगा, दक्षिण बिहार का केंद्रीय विश्वविद्यालय गया। ठीक है, दक्षिण बिहार का केंद्रीय विश्वविद्यालय गया को मिला है। फिर से देख लें, शिक्षा विश्व भारत रैंकिंग में बिहार की रैंकिंग सूची में किस विश्वविद्यालय को पहला स्थान मिला है? तो आपका दक्षिण बिहार का केंद्रीय विद्यालय गया। पैंतीस नंबर क्वेश्चन देख लें, अब छत्तीस नंबर को देखते हैं। सवाल नंबर छत्तीस आपका है कि बिहार के किस जिले में भारत का दूसरा लोटस मंदिर बनाया जा रहा है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। तो कहाँ बनाया जा रहा है दूसरा लोटस मंदिर? छत्तीस का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, नालंदा में बनाया जा रहा है। दूसरा लोटस मंदिर कहाँ बनाया जा रहा है? तो नालंदा में बनाया जा रहा है। सैंतीस नंबर सवाल को देखें कि उन्नीस सौ उन्नीस सौ करोड़ रुपये की लागत से आपका एन एच ए आई ने झारखंड के साहेबगंज और बिहार के किस जिले में स्थित मनिहारी के बीच एक पुल के निर्माण के लिए कार्य आदेश जारी किया है? तो किस जिले में? छत्तीस का सैंतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कटिहार जिले में। अगला है, बिहार के किस शहर से सितंबर 2020 से उड़ान संचालन शुरू करने की घोषणा की गई है? बिहार के किस शहर से सितंबर 2020 से उड़ान संचालन शुरू करने की घोषणा की गई है? अड़तीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, दरभंगा से। उनचालीस को देखें, कोरोना काल 2020 में बिहार विधान परिषद के कितने उम्मीदवार निर्विरोध जीते? ठीक है, कितने निर्विरोध जीते? तो उनचालीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, कितना? नौ। चालीस नंबर सवाल को देखें कि बिहार में सभी विभागों में कितने वर्ष या उससे अधिक आयु के अकुशल कर्मचारियों को अनिवार्य सेवानिवृत्ति के आदेश दिए गए हैं? तो कितने आयु वर्ग के? चालीस का राइट आंसर ऑप्शन नंबर पचास वर्ष के। कितना? पचास वर्ष के। इकतालीस नंबर सवाल को देखें, कोरोना वायरस वैक्सीन, ठीक है, कोवैक्सीन, कोवाली, कोवा, Covaxin, corona virus vaccine Covaxin का नैदानिक परीक्षण बिहार के किस अस्पताल से शुरू हुआ था? ठीक है, नैदानिक, अच्छा सवाल है। इकतालीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, एम्स पटना से शुरू हुआ था। कोरोना वायरस वैक्सीन कोभा, कोवाक्सिन, ठीक है, क्या है, कोवाक्सिन का नैदानिक परीक्षण बिहार के किस अस्पताल से शुरू हुआ था? तो एम्स पटना से शुरू हुआ था। अगला सवाल आपका है जो इस वीडियो का लास्ट सवाल है, बिहार सहित चार राज्यों में ब्रिटानिया अगले दो साल में 700 करोड़ रुपए का निवेश करेगा। ब्रिटानिया द्वारा यह संयंत्र बिहार में कहाँ स्थापित किया जा रहा है? ब्रिटानिया का कहाँ स्थापित किया जा रहा है संयंत्र? याद कर ले, एक बार में याद होना चाहिए। बयालीस का जो राइट आंसर होगा आपका पटना बिहटा में स्थापित किया जा रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये आपका बिहार करंट अफेयर्स का पार्ट वन था।
आपको पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री जल्द आपको प्रोवाइड करा जाएगा फ्रेंड्स। बाकी आपका GK/GS का जो प्रैक्टिस सेट चल रहा है वो मैं आपको कंटिन्यू रखूंगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दिया फ्रेंड्स, और नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है फ्रेंड्स, आप लोग वहां पर जा करके वेबसाइट पे भी बहुत सारा GK/GS पढ़ सकते हैं, और साथ में करंट अफेयर्स का और चैनल बनाया है फ्रेंड्स स्पेशल, उस पर सिर्फ करंट अफेयर्स, उस पर भी जा करके जरूर देखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।